Hello guys, YouTube channel artistic Prakash point पर आपका स्वागत है। आज का टॉपिक है CBSE class 12 painting के लिए introduction to Indian miniature painting, जिसमें हम बात करेंगे ईस्टर्न स्कूल जिसे पाल स्कूल भी कहते हैं, वेस्टर्न स्कूल जिसे jain स्कूल कहा जाता है, और स्कूल ऑफ सेंट्रल इंडिया। तो पहले हम जानते हैं कि miniature painting है क्या, miniature painting किसे कहते हैं। Painting done in small size in any medium on any surface is called miniature painting. छोटे आकार में किसी भी माध्यम या किसी भी आकार और किसी भी सतह पर बनाई जाने वाली पेंटिंग को miniature painting कहते हैं। Earlier these paintings were made on palm leaf, a piece of cloth, a piece of leather और ivory and later on handmade paper. आरंभ में इस पेंटिंग को ताड़ पत्रों पर और कपड़े के टुकड़े पर, चमड़े के टुकड़े पर या हाथी दांत और बाद में चलकर इसे हैंडमेड पेपर पर बनाया जाने लगा। We find minute detail in miniature painting. हमें miniature painting में बहुत बारीक विवरण मिलते हैं, और जैसे कि अगर किसी मनुष्य का चित्र बनाया तो उसके एक एक बाल के लिए एक एक स्ट्रोक्स लगाते हैं ताकि उसकी डिटेल दिखा सकें। उसके बाद जो हमारी मिनिएचर पेंटिंग्स की परंपराएं रही हैं वो हैं ईस्टर्न स्कूल जिसे पाल स्कूल कहते हैं, western school, Jain school, school of central India, Mughal school, Rajasthani school, Deccan school और पहाड़ी स्कूल। चलिए अब हम बात करते हैं ईस्टर्न स्कूल यानी कि पाल शैली की। The art which flourished in Bengal, Bihar and Orissa during the reign of Pal king. वह कला जो बंगाल, बिहार और उड़ीसा में पाल राजाओं के शासन के दौरान फली फूली उसे पाल कला कहते हैं, यानी कि पाल शैली कहते हैं। The Pal painting got its name after the kings Dharmpal and Devpal, while their chief artist were Dhiman and his son Vittapal. जो पाल चित्रकला है उसका नाम वहाँ के दो राजा धर्मपाल और देवपाल के नाम पर पड़ा, और जबकि उनके जो मुख्य आर्टिस्ट थे वो धीमान और विट्टपाल थे। Pal paintings are characterised by mostly सवा चश्म फेसेस। जो पाल चित्रकला है उसके जो विशेषता है वो उसके सवा चश्म चेहरे हैं, कर्वी ब्लैक आउटलाइन और सुडौल काली उसकी आउटलाइन या काली रूपरेखा है। Bright colours, simple composition and graceful figures. उसके जो सरल संरचना और उसकी सुंदर आकृतियाँ उसकी विशेषता हैं। A large number of manuscripts on palm leaves relating to Buddhist theme were written and illustrated with images. बौद्ध विषय से संबंधित ताड़ के पत्तों पर बड़ी संख्या में पांडुलिपियों का चित्रण हुआ है और उसे लिखा गया है और उसको इलस्ट्रेट किया गया है, यानी कि उनकी जो स्टोरी है उसको चित्रित किया गया है। A thread running through two holes made on both sides of the folios was used to tie them together. एक धागा जो फोलियो के दोनों तरफ जो छेद होते थे उनसे निकलता था और उसको फोलियोज को बांध के रखने के लिए उसे इस्तेमाल किया जाता था। Writing was done after leaving space in the middle for painting. Folios के बीच में पेंटिंग के लिए जगह छोड़कर बाकी हिस्से पर लेखन किया जाता था और उसके बाद लिखने के बाद वो जो फोलियो था वो कलाकारों के पास उसके चित्रण के लिए या उसके इलस्ट्रेशन के लिए भेज दिया जाता था। Since they were sacred, vermilion and sandal paste were smeared on them, resulting in their damage over the years. क्योंकि पांडुलिपियां पवित्र होती थी इसलिए उसमें सिंदूर और चंदन का लेप लगा दिया जाता था। परिणाम स्वरूप वर्षों के बाद वो जो पांडुलिपियां हैं वो ख़राब होने लगीं। The Pal art came to a sudden end after the destruction of the Buddhist monasteries at the hand of Muslim invaders. पाल चित्रकला मुस्लिम आक्रमणकारियों या मुस्लिम आक्रांताओं द्वारा बौद्ध मठों के विनाश के बाद पाल कला अचानक समाप्त हो गई। अब बात करते हैं वेस्टर्न स्कूल यानी कि jain स्कूल की। Painting that flourished in western part of India, Gujarat as its centre and southern parts of Rajasthan is called western school और jain स्कूल। वह चित्रकला जो भारत के पश्चिमी हिस्सों में विकसित हुई और इसका जो केंद्र था वो गुजरात था और उस राजस्थान के कुछ हिस्से थे, उन्हें jain स्कूल या वेस्टर्न स्कूल कहा जाता है। The motivating force for the artistic activity in western India was Jainism. पश्चिमी भारत में इस कलात्मक गतिविधि के लिए जो प्रेरक बल था वो jain धर्म था। That was patronized by the kings of Chalukya dynasty, जो कि चालुक्य वंश के राजाओं द्वारा संरक्षित था। Who ruled Gujarat, parts of Rajasthan and Malwa, जिन्होंने गुजरात में और राजस्थान के कुछ हिस्सों में और मालवा पर शासन किया। The illustrations on these manuscripts are in a unique style of strong distortion. ये जो पांडुलिपियों का जो वर्णन है या इलस्ट्रेशन है वो अपना एक यूनिक शैली में है और उसमें एक मजबूत विरूपण देखने को मिलता है। Exaggeration of certain physical traits, for instance eyes, breast and hips are enlarged. इसमें कुछ जो शारीरिक गुण थे, यानी कि जो शारीरिक अंग हैं उनको बढ़ा चढ़ा कर दिखाया गया है, जैसे आंखें, स्तन और कूल्हे ज़्यादा बढ़े हुए हैं। Figures are flat with angularity of features and the further eye protruding into space. जो आकृतियां हैं उसमें कोणीयता के साथ सपाट हैं, फ्लैट हैं और एंगुलर हैं उसमें, और and the further eyes protruding into space, और जो आंखें हैं बाहर की तरफ स्पेस में निकली हुई दिखाई देती हैं। Painting is divided into sections with allocated spaces for writing the text and painting. जो चित्रकला है उसमें कई खंड में उसे विभाजित किया गया है। लेखन के लिए अलग हिस्सा है और चित्र बनाने के लिए अलग हिस्सों में विभाजित किया हुआ है। This is an art of primitive vitality, vigorous line and forceful colours. यह जो कला है ये आदिम जीवन शक्ति और ओजपूर्ण रेखा और बलशाली रंगों की कला है। A small hole in the center was created for a string to pass through. ये जो पांडुलिपि है उसके मध्य में एक होल, एक छेद किया जाता था जिसमें से कि धागा निकल सके और उनको एक साथ बांधने के लिए उसको मजबूती से बांधने के लिए उसको पेजेस को इस्तेमाल किया जाता था। That were also protected with wooden covers called patlis. और उन पांडुलिपियों को बचाने के लिए ऊपर और नीचे, मतलब फ्रंट और बैक में लकड़ी के पट्टे लगाए जाते थे जो कि कवर का काम करता था। Placed on top and bottom of the manuscript, जो कि उसे ऊपर और नीचे पांडुलिपि के रखा जाता था। Kalpasutra is a famous manuscript which is illustrated text. Kalpasutra जो है वह एक सचित्र पाठ है। It is a biographical narrative of lives of the 24 Tirthankaras from their birth to salvation. यह जो jain धर्म के 24 तीर्थंकर हैं उनके तीर्थंकर उनके जीवन के बारे में जन्म से लेकर मोक्ष तक के जीवन का वर्णन किया गया है। The five key incident roughly elaborated are conception, birth, renunciation, enlightenment, first sermon and salvation.
मोटे तौर पर जिन पांच प्रमुख घटनाओं का जो विस्तृत वर्णन किया गया है वह है गर्भधारण, जन्म, त्याग, ज्ञान, प्रथम उपदेश और मोक्ष। Other popularly painted text are Kalkacharya Katha which narrates the story of Acharya Kalka. अन्य जो लोकप्रिय जो चित्रित पाठ है वह है कालकाचार्य की कथा, जो कि आचार्य कालका जो है उसमें उसकी कहानी को सुनाया गया है। Who is on a mission to rescue his abducted sister, जो कि अपनी अपहृत बहन के को बचाने के मिशन पर हैं। और जो उनकी जो बहन है आचार्य कालका की, वो एक jain नन भी है या jain भक्तिन भी है, जो कि उसको वो दुष्ट राजा से बचाने के मिशन पर हैं। It shows adventures of Kalka such as him scouring the land to locate his missing sister. यह जो कालकाचार्य कथा है, इसमें जो आचार्य है जो कालका, उनके साहस को दिखाया गया है, जो कि भूमि को खंगाल रहे हैं या जमीन को खंगाल रहे हैं अपनी बहन का पता लगाने के लिए, जो गुम हो चुकी है या मिस हो चुकी है उसका पता लगाने के लिए। डेमोन्स्ट्रेटिंग his magical powers, और अपनी वो जादुई शक्ति का प्रयोग करते हैं। Forging alliances with other kings, और जो दूसरे राजा हैं उनके साथ वो गठजोड़ करते हैं। And lastly battling the evil king, और अंत में वो राजा से लड़ता है या युद्ध करता है। Schools of central India. The Kalpasutra illustrations of Mandu in Malwa region of Madhya Pradesh. जो कल्पसूत्रा है, जो मांडू के इलस्ट्रेशंस हैं या जो चित्रित वर्णन है, वो जो कि मालवा रीजन में आता है मध्य प्रदेश के, mark the initial phase of this miniature art in the central India. ये जो मांडू के जो कल्पसूत्रा इलस्ट्रेशन है, ये जो प्रारंभिक लघु चित्रकला का जो प्रारंभिक चरण था उसको चिन्हित करता है।
Being in central India, Mandu was influenced by art from all directions. क्योंकि जो मांडू है वो मध्य भारत में है और इसलिए उसमें मांडू में चारों तरफ से प्रभाव देखने को हमें मिलता है, जैसे कि Jain manuscripts of Gujarat, Muslim elements of Jaunpur and Awadh from the east, Rajput art of the north and Deccan style from the south. यानी कि गुजरात के जो हमारे jain पांडुलिपियां हैं उनका प्रभाव, मुस्लिम जो हमारे पेंटिंग्स हैं या मुस्लिम तत्व हैं उनका प्रभाव जौनपुर से हमें देखने को मिलता है। अवध से हमें जो अवध का प्रभाव, जौनपुर और अवध का प्रभाव जो पूरब में है वहाँ मुस्लिम एलिमेंट्स हमें देखने को मिलते हैं। Rajput art of the north और जो हमारी राजपूत आर्ट है उत्तरी भारत की और दक्षिण भारत की दक्कन शैली, इन सब का प्रभाव हमें सेंट्रल इंडिया पर, आर्ट ऑफ सेंट्रल इंडिया में हमें मांडू में देखने को मिलता है। We see the Persian influence also in Nimatnama. जो हमारा जो निमतनामा है उसमें हमें फारसी प्रभाव देखने को भी मिलता है। Art of central India started from primary influence of Gujarat. जो हमारे मध्य भारत की जो कला है वो प्राथमिक रूप से गुजरात के प्रभाव से आरंभ होती है। But developed with wide ranging influences, लेकिन ये व्यापक प्रभावों के साथ विकसित हुई। जो शुरू हुई वो प्राथमिक प्रभाव से शुरू हुई, लेकिन जब विकसित हुई तो ये व्यापक प्रभाव के साथ विकसित हुई। Large protruding eyes, angular faces, men and women of moderate height, plenty of motifs and large amount of gold characterize these Kalpasutra painting. बड़ी जो उभरी हुई आंखें हैं या इनके कोणीय चेहरे हैं और मध्यम ऊंचाई के स्त्री और पुरुष, और पेंटिंग में बहुत सारे पैटर्न या रूपांकन और बड़ी मात्रा में गोल्ड का इस्तेमाल या सोने का इस्तेमाल, इन कल्प जो कल्प सूत्र हैं जो इनके पेंटिंग में इनकी ये विशेषता है। When Muslim rulers took over the central region, artists took shelter in Mewar in Rajasthan. जब मुस्लिम शासकों ने मध्य भारत पर कब्जा कर लिया, artist took shelter in Mewar in Rajasthan, और वहाँ के जो कलाकार थे उन्होंने राजस्थान के मेवाड़ हिस्से में शरण ले ली। Where great miniature art developed separately, जहाँ की राजस्थान में एक बिल्कुल ही अलग जो लघु शैली है या miniature painting है, लघु चित्रकला है, वो अलग से विकसित हुई। And central school became the fountain head for later miniature schools of India. और जो हमारे जो सेंट्रल स्कूल है यानी कि मध्य भारत की जो शैली है वो हमारे जो आगे आने वाले जो चित्रकला की शैलियां थी उनके लिए ये फाउंटेन हेड साबित हुई। Nimatnama, the most representative example of this school was painted at Mandu during the reign of Nasir Shah Khalji. जो निमतनामा है ये इस स्कूल का मध्य भारत की जो शैली थी ये जो पेंट हुई थी ये मांडू में पेंट हुई, चित्रित हुई। और ये नासिर शाह खलजी जो राजा हुए 1500 से लेकर 1510 में, उनके शासन के दौरान में ये चित्रित हुई। It is a book of recipes with a section of hunting. ये व्यंजनों को बनाने की एक पुस्तक है और उसमें एक खंड शिकार के ऊपर भी है। And also has methods of preparation of medicines. और इसके अंदर दवाओं को किस तरह तैयार किया जाता है उसकी भी इसमें विधि लिखी हुई है। Cosmetics, perfumes and directions on their use. दवा और सौंदर्य प्रसाधन और परफ्यूम यानी इत्रों को कैसे बनाया जाता है उनके निर्देश और उनको इस्तेमाल करने के तरीके इसमें दिए हुए हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। धन्यवाद।